अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा सवाल ये है, अगर Qur'an Par Haath Rakhkar Qasam खा ली जाए और उसको तोड़ दी जाए तो हमारे इल्म में तो ये है कि Qur'an Par Haath Rakhkar Qasam तोड़ने का कफ़ारा है तीन दिन का लगातार रोज़ा रख लेना। लेकिन अब हमारा जो सवाल है वो ये है कि हमने मान लीजिए Qur'an Par Haath Rakhkar चार कस्में एक साथ खाईं और उसमें से पहली और दूसरी कसम हमने तोड़ दी, तो क्या उन दोनों कसम तोड़ने का रोज़ा सिर्फ तीन दिन रहेंगे या पहले का तीन दिन, पहली कसम तोड़ने का तीन दिन रहेंगे और दूसरी कसम तोड़ने का तीन दिन रहेंगे? चारों कसम तोड़ने का अलग अलग रोज़ा रहेगा या एक ही में बस तीन रोज़ा रह लिए तो वो चारों हो गया? प्लीज़ इसका जवाब दें कुरान और हदीस की रोशनी में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
भाई साहब का सवाल ये है कि अगर किसी ने कुरान मजीद पे हाथ रख कर कसम खाई तो उसका कफ़ारा क्या है? और फिर एक सवाल और करते हैं कि किसी ने चार कसम खाई है तो उसको चार कफ़ारे देने होंगे या क्या करना होगा? देखिए, आपके दोनों सवालों से पहले मैं आपके सामने ये वाज़ेह कर दूं कि कुरान मजीद पे हाथ रख के कसम खाना, ये जो तरीक़ा है ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है और ना ही सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से साबित है, बल्कि बाज़ अहले इल्म ने इसे बिदअत करार दिया है। यानी ये काम नहीं करना चाहिए। आपको कसम खानी कसम खाएं, लेकिन कुरान मजीद पे हाथ रख के कसम खाना ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा नहीं है और ना ये सहाबा कराम का तरीक़ा है, इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए। बल्कि दूसरे आप देखेंगे तो इसमें एक तो बिदअत है और एक तशब्बुह बिल अग़यार भी पाया जाता है, यानी दूसरी कौमों के यहाँ मिलता है कि उनके यहाँ कोई मुक़द्दस किताब है तो उस पर हाथ रख के कसम खाते हैं। तो चूँकि हमारे इस्लाम में ऐसा नहीं है, हमारी शरीयत ने ऐसा नहीं सिखाया है और उनके यहाँ पता नहीं क्या मामला है, लेकिन हमारे यहाँ ऐसी कोई तालीम नहीं है, इसलिए कुरान पे हाथ रख के कसम खाने वाला जो मामला है ये हमारी शरीयत में नहीं है। हमें इस तरह से कसम नहीं खाना चाहिए। हाँ, कसम खाएं लेकिन उस पर हाथ रख के कसम खाने की ज़रूरत नहीं है। ये पहली बात होगी। अब रही बात ये कि आपने जो सवाल किया है कि इसका कफ़ारा क्या है, तो आपने कहा है कि तीन रोज़े रखना। तो मेरे भाई, कसम का कफ़ारा सिर्फ यहीं पे लाके महदूद कर देना कि तीन रोज़े रखना है, ये ठीक नहीं है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो बताया है कफ़ारा सूरह माइदा सूरह पाँच आयत एट नाइन में, तो उसमें अल्लाह फरमाता है फ़कफ़ारतुहु इत्आमु अशरती मसाकिना, कि कफ़ारा, कसम का कफ़ारा ये है कि दस मिस्कीन को खाना खिलाना, मिन औसति मा तुत्इमून अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रक़बा, यानी औसत दर्जे का जो खाना आप खाते हैं उस तरह से खाना दस मिस्कीन को खिलाना है, या दस मिस्कीन को कपड़ा पहनाना है, या गर्दन आज़ाद करना है जो आज उसकी शक्ल मौजूद नहीं है। फ़मन लम यजिद जिसकी ये हैसियत नहीं है, जो ऐसा नहीं कर सकता है, फ़सियामु सलासती अय्याम, तो उसके लिए ये है कि वो तीन दिन का रोज़ा रखे। तो ख़ुलासा ये कि असल जो कफ़ारा है ना, वो दस मिस्कीन को खाना खिलाना या उनको कपड़े पहनाना या गर्दन आज़ाद करना। गर्दन आज़ाद करने का मामला आज नहीं है, तो खाना खिलाना या कपड़े पहनाना। अगर ये मुमकिन नहीं है तो फिर यह है कि तीन दिन के रोज़े रखना। तो ये कसम का कफ़ारा है कि ये उसकी तरतीब है कि पहले ये, अगर वो नहीं मुमकिन है तो फिर तीन दिन रोज़े रखना। अब आते हैं आपके दूसरे सवाल पे। आपने जो ये कहा ना कि चार बार कसम खाई है तो कितना कफ़ारा देगा? भाई ये मसला ये है कि चार बार क्या एक ही कसम खाई है, यानी एक ही काम के लिए? अगर एक ही काम के लिए कसम खाते हुए रिपीट किया है चार बार तो फिर एक ही बार कफ़ारा देना है। लेकिन चार दफ़ा चार अलग अलग कसम खाई है। जैसे पहली बार कसम खाया, मान लीजिए कि मैं कसम खाता हूँ कोई काम करने का, कोई अच्छा काम करने का, उसकी कसम खाई है। दूसरी बार किसी काम से रुकने की कसम खाई है। तीसरी बार कोई इन दोनों से अलग कोई काम था। तो चारों दफ़ा चारों काम अलग अलग थे, अलग अलग कामों के लिए उसने कसम खाई है, या तो रुकने के लिए या करने के लिए, तो उसको फिर चार बार कफ़ारा देना होगा। तो मसला ये है कि काम एक ही है और चार बार एक ही काम के लिए चार बार कसम खाई तो गोया कि वो ताकीद है, तो एक ही बार कफ़ारा देना होगा, और अगर अलग अलग है तो अलग अलग उसको कफ़ारा देना होगा। उम्मीद है कि आपका जवाब मिल गया होगा।